तो welcome back. आज हम स्टार्ट करने लगे हैं Exercise 4A का Question No. 4। तो Question No. 4 की स्टेटमेंट रीड कर लेते हैं। लिखा हुआ है expand each of the following expressions. यहाँ हमारे पास दो एक्सप्रेशंस हैं ए और बी पार्ट की शक्ल में। हमने इनको एक्सपेंड करके दिखाना है। एक्सपेंड का मतलब है ये जो ब्रैकेट्स आ रही है इनको ओपन करना है और उसके बाद हम इसको जहाँ तक सिंप्लीफाई हो सकता है वो भी करेंगे। तो आइए देखते हैं हम ये दोनों पार्ट किस तरीके से करने जा रहे हैं और दोनों ब्रैकेट्स को जो कि इन दोनों पार्ट्स में अपीयर हो रही है किस तरीके से एक्सपेंड करेंगे।
तो मैंने यहाँ पर ये ए पार्ट लिख लिया है। तो ये ए पार्ट बेसिकली बिल्कुल चैप्टर नंबर 3 से रिलेटेड है। इस तरह के क्वेश्चंस हमने चैप्टर नंबर 3 में किए हैं। तो जिस तरह चैप्टर नंबर 3 में परफॉर्म किए थे उसी तरीके से यहाँ पे भी हमने करने हैं। ये बेसिकली लिखा हुआ है प्रोडक्ट, ये एक पूरी टर्म है और ये एक पूरी टर्म है, ये दोनों टर्म्स आपस में मल्टीप्लाई हो रही हैं, इसलिए मैं इसको बोल रहा हूँ प्रोडक्ट। तो ये प्रोडक्ट है बेसिकली। हमने इन दोनों को प्रोडक्ट करना है, इनका यानी प्रोडक्ट जो है इनको सॉल्व करना है, तभी इनकी एक्सपेंशन हो पाएगी। तो एक बात तो आपने ये ख्याल रखना है कि जब भी आपके पास दो ब्रैकेट्स इस तरह इन्वॉल्व आज होंगी तो हमने इसको एक स्पेसिफिक रूल के थ्रू जो है ना इनको एक्सपेंड करना है, इनको ओपन करना है और उसके बाद इसको सिंप्लीफाई करना है। ये दोनों जिस तरह एक्सपेंड, एक्सपेंड होगी ये चैप्टर नंबर 3 में मैं बता चुका हूँ, यही चीज़ मैं दोबारा से एक्सप्लेन भी करने लगा हूँ। तो आपने क्या करना है, जब भी आपके पास दो टर्म्स इस तरह मल्टीप्लाई हो रही हों, दो ब्रैकेट्स इस तरह राउंड ब्रैकेट्स आ जाएँ और वो आपस में इस तरह मल्टीप्लाई हो रही हों या इस तरह लिखी हुई हों, तो इनको एक्सपेंड करने के लिए, इनको मल्टीप्लाई करने के लिए हमें step by step procedure follow करना पड़ता है। वो प्रोसीजर क्या है, आपने सबसे पहले यहाँ पे इक्वालिटी का साइन लगा लेना है और देखना है कि जो सबसे पहली ब्रैकेट है उसमें सबसे पहली टर्म या सबसे पहली एंट्री कौन सी है। तो जो सबसे पहली ब्रैकेट है एक्स प्लस फाइव वाली, इसमें सबसे पहली टर्म है एक्स, आपने इसको पहले लिख लेना है यहाँ पे, तो हम इसको लिख लेंगे एक्स। उसके बाद आपने हमेशा ब्रैकेट्स डालनी है और उस ब्रैकेट में दूसरी वाली कंप्लीट जो है एंट्रीज लिख लेनी है। दूसरी जो ब्रैकेट्स हैं उसके अंदर जो कंप्लीट एंट्रीज हैं वो है एक्स प्लस सिक्स वाई, वो आपने यहाँ पे लिख लेनी है एक्स प्लस सिक्स वाई, यानी पहली टर्म को आपने दूसरी वाली कंप्लीट ब्रैकेट से एक तरह का मल्टीप्लाई करवा दिया। उसके बाद यहाँ पे आपने एक साइन डालना है, वो साइन वो आएगा जो पहली ब्रैकेट में पहली एंट्री के बाद है, यानी पहली एंट्री एक्स थी उसके बाद क्या है प्लस, वही साइन यहाँ पे आएगा। अब यही काम जो आपने एक्स के लिए किया है यही काम आपने वाई के लिए भी करना है। अब आपने लिखना है यहाँ पे वाई दूसरी एंट्री और इसके आगे भी ब्रैकेट्स डालनी है उसी तरीके से, और इसके आगे फिर से यही चीज़ दोबारा लिख लेनी है, यानी एक्स प्लस सिक्स वाई को पहले लिख लेना है। इसको बेसिकली क्या कहते हैं, हम हर एंट्री को दूसरी वाली ब्रैकेट्स की हर एंट्री से मल्टीप्लाई करवा रहे होते हैं, इसी को इसकी एक्सपेंशन बोला जाता है। तो आप देखें ये वाला एक्स इन दोनों से भी मल्टीप्लाई होगा, इसलिए मैंने इसको ऐसे लिख लिया, और ये वाला वाई इन दोनों से भी मल्टीप्लाई होगा, इसलिए मैंने इसको भी ऐसे लिख लिया, यानी y multiply by brackets x plus six y. तो हमने यही रूल फॉलो करना है, पहली एंट्री उतारा करेंगे, उसके बाद जो दूसरी ब्रैकेट है उसको कंप्लीट लिख लिया करेंगे, साइन जो भी यहाँ पे लिखा हुआ करेगा पहली ब्रैकेट के अंदर पहली एंट्री के बाद वही यूज़ किया करेंगे, दूसरी एंट्री को लिखा करेंगे और उसके आगे भी उसी तरीके से पूरी दूसरी ब्रैकेट को लिख लिया करेंगे। अब जस्ट आपने मल्टीप्लाई करना है, वो हम इसके स्टार्टिंग पार्ट्स में एक्सरसाइज के देख चुके हैं, वो बहुत आसान है। तो हम इसको लिखेंगे x x टाइम्स, यानी x x से भी मल्टीप्लाई होगा, ये वाला x सिक्स वाई से भी मल्टीप्लाई होगा। अब मैं इनको सेपरेट करके नहीं लिख रहा, डायरेक्ट यहाँ पे लिखूंगा। तो x x times x multiply by x, तो x x टाइम्स कितना होता है, वो होता है एक्स स्क्वायर, दो मरतबा x यानी एक्स स्क्वायर। तो आप यहाँ पे लिखेंगे x को जब x से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे आएगा एक्स स्क्वायर। साइन प्लस का ही रहेगा क्योंकि बाहर पॉजिटिव वैल्यू लिखी हुई है, ये पॉजिटिव x है तो इसलिए अंदर साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो x को जब आप सिक्स वाई से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि दूसरी बारी x को सिक्स वाई से मल्टीप्लाई करने की है, तो जो नंबर है यहाँ पे कोई नंबर नहीं है, आप वन कंसिडर कर लें, तो सिक्स वन टाइम्स तो क्या हो जाएगा सिक्स। ये दोनों डिफरेंट वेरिएबल्स हैं तो एक मरतबा x लिख लें और एक मरतबा y लिख लें, यही इनकी मल्टीप्लिकेशन कहलाएगी। तो x को जब आप सिक्स वाई से मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आएगा six x y. Same procedure यहाँ पे फॉलो करना है, प्लस का साइन ये वाला, ये भी पॉजिटिव है तो अंदर कोई भी साइन चेंज नहीं होगा, यानी कोई भी साइन के इश्यूज नहीं आएंगे। y को x से मल्टीप्लाई करना है तो ये बहुत सिंपल है, y को x का मल्टीप्लाई करने का मतलब है दोनों डिफरेंट वेरिएबल हैं तो एक मरतबा y लिख लें, एक मरतबा x लिख लें। आप इसको xy भी लिख सकते हैं और yx भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे xy लिख रहा हूँ, वो इस वजह से कि यहाँ पे भी xy आ चुका है तो ये अच्छा लगेगा कि यहाँ पे भी xy है, पहचानने में आसानी रहेगी। वरना अगर आप इसको yx भी लिख दें तो xy और yx में मल्टीप्लिकेशन के लिहाज से कोई भी फ़र्क नहीं होता, कम्यूटेटिव लॉ होल्ड करता है इसके अंदर। प्लस प्लस क्या हो गया, प्लस, क्योंकि साइन चेंज नहीं होगा। अब आपने y को सिक्स वाई से मल्टीप्लाई करवाना है, यानी y को सिक्स वाई से मल्टीप्लाई करवाना है। तो देखें ये तो नंबर है सिक्स, यहाँ पे कोई नंबर मौजूद है जो कि नहीं है तो मैंने वन कंसिडर कर लिया। सिक्स वन टाइम्स क्या हो जाएगा सिक्स, और y y टाइम्स दो मरतबा y आ रहा है तो आपको y की पावर लिख लेनी है टू, यानी y स्क्वायर। तो यानी y को जब सिक्स वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स वाई स्क्वायर। जब आप यहाँ तक कर लेंगे, अब आपने देखना है आपके पास लाइक टर्म्स कौन सी है, वो टर्म्स जो कि एक जैसी आपको लग रही हैं। एक्स स्क्वायर जैसी कोई भी टर्म नहीं है यहाँ पे, सिक्स वाई स्क्वायर जिसमें वाई स्क्वायर आ रहा हो कोई भी टर्म नहीं है। हाँ ये दो टर्म्स एक जैसी हैं, इधर भी एक्स वाई लिखा हुआ है, इधर भी एक्स वाई लिखा हुआ है, यानी ये वेरिएबल के लिहाज से एक जैसी हैं। नंबर्स कुछ भी हों उनमें मसला नहीं बनता, आपने बस ये लेटर्स देखने होते हैं, ये वेरिएबल्स देखने होते हैं कि ये पार्ट्स के लिहाज से और अपनी बेस के लिहाज से सेम हो। तो यहाँ पे भी एक्स है, यहाँ पे भी एक्स है, यहाँ पे भी वाई है, यहाँ पे भी वाई है, तो मैं इन दोनों को लाइक टर्म्स ही कंसिडर करूँगा। तो अब मैं करूँगा एक मरतबा लिख लूँगा एक्स स्क्वायर, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे भी प्लस है, इन दोनों के साइन, इस नंबर के भी इसके पीछे वाला साइन और इस टर्म के भी इसके पीछे वाला साइन, इन दोनों को यूज़ करके मैं डिसाइड करूंगा यहाँ पे मैंने क्या लिखना है। तो plus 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 ही होता है, ये लिखा हुआ है सिक्स और यहाँ पे कुछ भी नहीं है, आप खुद से कंसिडर कर लिया करेंगे वाई। तो सिक्स प्लस वन कितना हो गया सेवन, और वही वेरिएबल यूज़ करेंगे जो यहाँ पे लिखे होंगे एक्स वाई। साइन बड़ी वैल्यू का, सिक्स बड़ी वैल्यू है, उसके पीछे प्लस का साइन है तो यहाँ पे भी आएगा प्लस का साइन, और इस जैसा तो कुछ और है ही नहीं तो इसको आप वैसे ही उतार लेंगे सिक्स वाई स्क्वायर। तो ये हो गया हमारे पास Question No. 4 का पार्ट नंबर ए।
तो अब मैंने देखे यहाँ पे Question no 4 का पार्ट नंबर बी लिखा हुआ है। तो अब मैंने इन दोनों को एक्सपेंड करना है, इन दोनों को बेसिकली मल्टीप्लाई करना है। सेम प्रोसीजर जो पार्ट नंबर ए में फॉलो किया गया है वही प्रोसीजर यहाँ पे फॉलो करूँगा। यानी सबसे पहले जो ब्रैकेट लिखी हुई है उसमें जो सबसे पहली एंट्री लिखी हुई है उसको लिख लूँगा, एक्स स्क्वायर, आगे ब्रैकेट डालूंगा और इस पूरी ब्रैकेट को दूसरी वाली को एज it is यहाँ पे उतार लूँगा, यानी एक्स प्लस फाइव और ब्रैकेट क्लोज। उसके बाद जो पहली ब्रैकेट की दूसरी एंट्री है प्लस टू, उसके साइन समेत वो लिखूँगा, फिर दोबारा दूसरी वाली ब्रैकेट्स को कम्प्लीटली उतार लूँगा, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स प्लस फाइव। अब मैं डायरेक्ट करूँगा क्योंकि मैं चीज़ें एक्सप्लेन कर चुका हूँ। एक्स स्क्वायर को एक्स से भी मल्टीप्लाई करना है, एक्स स्क्वायर को फाइव से भी, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के तहत। तो एक्स स्क्वायर को एक्स से मल्टीप्लाई करना है, यानी basically x square multiply by क्या करना है, एक्स। तो आपको मैंने इस चीज़ सिखाई हुई है कि जब भी बेसिस सेम होगी, बेसिस कहेंगे जो पार के नीचे है, जैसे टू के नीचे क्या लिखा हुआ है एक्स, यहाँ पे कोई भी पार नहीं है तो आप वन कंसिडर कर लें इसकी पार, तो वन के नीचे क्या लिखा हुआ है एक्स। इन दोनों मल्टीप्लाई होने वाले वेरिएबल्स की बेसिस क्या है, सेम। तो जब भी बेसिस सेम हुआ करेंगी आप एक मरतबा बेस को लिख लें, क्योंकि दोनों की बेस एक्स है तो एक मरतबा एक्स लिख लिया, और जो इनकी पार्स हैं इनको ऐड कर लें, two plus one, two plus one, तो टू प्लस वन कितना होता है थ्री। तो इसका आंसर आएगा एक्स स्क्वायर को एक्स से मल्टीप्लाई करने से एक्स टू पावर थ्री यानी एक्स क्यूब। वैसे भी देख लें दो एक्स यहाँ पे एक एक्स यहाँ पे, तो दो और एक एक्स मिला के कितने हो गए तीन एक्स। आप इस तरह भी याद रख सकते हैं। तो एक्स स्क्वायर को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स क्यूब प्लस का साइन, इसी एक्स स्क्वायर को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव तो वैसे ही आ जाएगा और साथ उसके एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ये हो जाएगा five multiply by x square यानी फाइव एक्स स्क्वायर प्लस का साइन, टू को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे कोई फ़र्क नहीं है, यहाँ पे कोई नंबर ही नहीं है तो जस्ट टू लिखना पड़ेगा और यहाँ पे साथ एक्स, तो टू एक्स। यहाँ पे अगर आप वन कंसिडर करते तो टू वन टाइम्स टू होता, एक्स वैसे लिखते तब भी बात सेम थी। प्लस वैसे ही साइन चेंज नहीं हो रहे क्योंकि बाहर पॉजिटिव नंबर्स हैं तो इसलिए साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही। तो टू फाइव टाइम्स टेन। तो देखिए यहाँ तक हो गया। अब आप देखें क्या इसमें कोई लाइक टर्म्स हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स टू पावर थ्री यानी एक्स क्यूब, इस जैसी कोई भी टर्म नहीं है जहाँ पे एक्स टू पावर थ्री आ रही हो, यानी इस जैसी टर्म तो नहीं मिलेगी। यहाँ पे लिखा हुआ एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे कहीं भी एक्स स्क्वायर इसके अलावा नहीं है, यानी इस जैसी टर्म भी नहीं है। इस तरह एक्स जैसी टर्म भी आगे नहीं है और नंबर तो वैसे ही एक ही लिखा हुआ है टेन। तो यानी इसका यही सिंप्लीफिकेशन है, इससे आगे आप इसको नहीं कर सकते क्योंकि इसमें कोई भी लाइक टर्म्स आपको नज़र नहीं आ रही। तो इसका मतलब है Question no 4 के पार्ट नंबर बी का आंसर यहाँ तक ही होगा।